हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे से होंगे। So my dear students, this video is for Class-10th students. जी, वो हमारे प्यारे बच्चे जो आफ्टर टू मंथ्स अपने फाइनल बोर्ड एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं। मेरे बच्चे, अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हो पाई है किसी भी वजह से, बिल्कुल निराश नहीं होना है। अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आपके पास टोटल टू मंथ्स अभी भी हैं। तो मैथमेटिक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे दे दो, मैं आपका मैथ्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर दूंगा। आप बस मैं जो इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ आप उसको फॉलो करते जाओ। देखो मेरे बच्चे, आज के लेक्चर में हम section-D को डिस्कस करेंगे। आपको पता आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उसमें आपके पास फाइव सेक्शंस होंगी, A B C D and E. तो आज हम सिर्फ section-D की बात करेंगे कि section-D में कितने क्वेश्चंस होंगे, कितने मार्क्स के होंगे और कौन से चैप्टर में से हमें क्वेश्चन मिलने वाला है। चाहे अगर आपका अभी प्री बोर्ड भी आने वाला है या फिर हो भी गया होगा, आपने देखा होगा, तो जिनका प्री बोर्ड होने वाला है वो भी ध्यान से सुनो। section-D में आपको टोटल फोर क्वेश्चंस मिलेंगे और हर क्वेश्चन की जो वेटेज है वो फाइव मार्क्स होगी। यानी जो आपकी section-D है, जो आपकी section-D है वो ट्वेंटी मार्क्स की है। And this section is very very important. section-D में जो आपको फोर क्वेश्चंस मिलेंगे, चाहे फाइनल बोर्ड का एग्जाम हो चाहे प्री बोर्ड का हो, वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन वही क्वेश्चंस होंगे जो नॉर्मली टीचर आपको प्रैक्टिस करवाता है स्कूल में, क्लास में, आपके पास अपने पास बिठा के। क्योंकि वो टीचर का क्या काम होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाना बार बार। तो लॉन्ग आंसर टाइप ही क्वेश्चन आप ज़्यादातर प्रैक्टिस करते हो। तो यहाँ पर section-D में जो फोर क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं वो वही क्वेश्चंस हैं जिनकी आपने बार बार प्रैक्टिस की है। तो इसलिए आप बिल्कुल भी घबराओ मत कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन कैसे आने वाले हैं। आपकी section-D सबसे ईजी वाली सेक्शन होने वाली है आपके पेपर में। तो अब आपके लिए ये समझना ज़रूरी है कि section-D में जो फोर क्वेश्चंस आने वाले हैं फाइव मार्क्स के, वो कौन से चैप्टर में से हैं। अगर आप ये जान जाते हो तो थोड़ा सा हम उस चैप्टर को और ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। तो मेरे बच्चे, आपको यहाँ पर जो फोर क्वेश्चंस मिलेंगे, एक क्वेश्चन आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन में से होगा, chapter number four from your NCERT. Quadratic equation में से जो फोर मार्क्स का क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, और ये जो मैं बता रहा हूँ, ये जो सीबीएसई ने सैम्पल पेपर रिलीज कर रखे हैं, मैं उसी के बेसिस पे बता रहा हूँ, चाहे आपका बेसिक मैथ्स है चाहे आपका स्टैंडर्ड मैथ्स है। और आपका जो मैथ्स का एग्जाम होता है वो सैम्पल पेपर जैसा ही होता है फाइनल भी। थोड़ा बहुत जो चेंज करते हैं वो बिल्कुल माइनर सा होता है, उतना चेंज नहीं रहता है। आपका मैथ्स का पेपर बिल्कुल सैम्पल पेपर जैसा ही होता है। तो यहाँ पर आपको एक जो फाइव मार्क्स का क्वेश्चन मिलना है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में से मिलना है, और ज़्यादा चांस है कि आपको वर्ड प्रॉब्लम मिलेगी, application of the chapter, statement sum. तो एक लेक्चर में मैंने अभी रिसेंटली बनाया भी है, इस पे स्पीड टाइम वाला क्वेश्चन भी करवाया आपको मैंने वर्ड प्रॉब्लम। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की वर्ड प्रॉब्लम पे आपने फोकस करना है। नंबर टू, आपको मिलेगा ट्राइंगल्स का। अब ट्राइंगल में आपको पता है फर्स्ट थ्री एक्सरसाइज ही सिलेबस में six point one, two and three, तो ज़्यादा चांस इसमें बीपीटी वाले क्वेश्चन को आने का है कि बीपीटी थ्योरम का प्रूफ करो और साथ में उसके एक क्वेश्चन दे दिया जाएगा और वो फाइव मार्क्स का टोटल बन जाएगा। तो इसलिए आपने सिक्स पॉइंट टू एक्सरसाइज को थॉरली अच्छे से कर लेना है, लॉन्ग आंसर यहाँ से बन सकता है। जो सिक्स पॉइंट थ्री एक्सरसाइज है ट्राइंगल की, वो बहुत ईजी एक्सरसाइज है, उसमें उतना टफ नहीं है, उसमें सिमिलरिटी के जो क्राइटेरियाज हैं वो आने चाहिए तो पता चल ही जाता है क्वेश्चन कैसे टैकल करना है। उसमें भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जब इस चैप्टर पे मैं आऊँगा तो मैं आपको करवाऊंगा वो ट्राइंगल के क्वेश्चंस, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलने वाला है स्टैट से, statistics फोर मार्क्स का, तो फाइव मार्क्स का, सॉरी। स्टैट के लिए मैं आपको बता दूं, जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की है तो स्टैट चैप्टर मैंने कंप्लीट कर दिया है। फर्स्ट चैप्टर ही मैंने यही पकड़ा स्टैट। अगर आपने स्टैट के वीडियो लेक्चर अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप उनको देख लो। रिसेंटली अभी मैंने सेवन क्वेश्चन सॉल्व किए हैं स्टैट के, and they are very important question, और वो सारे लॉन्ग आंसर टाइप है। फाइव, फाइव मार्क्स का जो एक क्वेश्चन आपको स्टैट का मिलेगा, मुझे ऐसा लगता है कि जो मैंने सेवन क्वेश्चंस करवाए हैं उसी में से एक आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम में मिल जाएगा, जहाँ अगर आपका प्री बोर्ड होने वाला है वहाँ पर भी मिल सकता है। और दो क्वेश्चन आपको एमसीक्यू आने हैं स्टैट में से, तो टोटल ये सेवन मार्क्स का चैप्टर है, चाहे बेसिक वाले हो चाहे स्टैंडर्ड वाले। और जो एमसीक्यू दो आने हैं तो मैंने फिफ्टीन एमसीक्यूज आपको दिए हैं, आप उन फिफ्टीन एमसीक्यूज को अच्छे से कर लो तो जो फाइनल में आएगा वो भी अटैम्प्ट हो ही जाएगा आपसे। तो सेवन क्वेश्चन वीडियो लेक्चर में देखो, दो और फिफ्टीन एमसीक्यूज, तो ये सब कहाँ मिलेंगे, वीडियो लेक्चर भी हैं, प्लस पीडीएफ फॉर्म में मैंने अपने Telegram channel पे भी असाइनमेंट शीट डाली रखी है, तो आप मेरे Telegram channel को भी ज्वाइन करके वहाँ से स्टैट की असाइनमेंट पहले करो ताकि सेवन मार्क्स तो हमारे कंफर्म हो जाए। और आपका जो लास्ट फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है वो आएगा सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से। तो इसमें कौन से क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं लॉन्ग आंसर वाले, वो मैं अभी करवाऊंगा जब मैं इस चैप्टर पे आऊँगा। तो इस वीडियो का मेरा यही मकसद है कि आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की नॉलेज हो जाए कि कहाँ से वो आने वाले हैं, कौन से चैप्टर में से आने वाले हैं, because the section D is the most important section for you. अगर एक क्वेश्चन भी लॉन्ग आंसर का हमसे नहीं निकला, सीधे सीधे हमारे फाइव मार्क्स जा रहे, तो हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे कि section-D में कोई क्वेश्चन हमसे छूट जाए, हम पूरा पेपर करके आएंगे। तो आज का जो मेरा मेन आपको बताने का मकसद ये है कि जो स्टैट चैप्टर है, स्टैट, इसके वीडियो लेक्चर मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। आप इन वीडियो लेक्चर को देखो और मेरी जो असाइनमेंट मैंने Telegram channel पर अपलोड कर रखी है उस असाइनमेंट को डाउनलोड करके कंप्लीट करो। फिर भी अगर आपको स्टैट में कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम, कुछ भी, अ, क्वेश्चन फंसता है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी शेयर कर रखा है, आप मुझे वहाँ मैसेज करो तो मैं आपको स्टैट एकदम क्लियर करवा दूंगा अगर कुछ बच रहा है तो।
तो स्टैट एक ऐसा चैप्टर है जिसमें हमें प्रॉब्लम कोई नहीं आती, किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। बट हाँ, जो इसके फॉर्मूले हैं वो तो याद होने चाहिए, मीन का, Median का, मोड का क्या फॉर्मूले हैं, अगर वो भूल जाओगे तो फिर दिक्कत है। फॉर्मूले क्या हैं सब मैंने वीडियो लेक्चर में करवा रखा है। तो आपका बस इतना ही काम है, स्टैट चैप्टर को कंप्लीट करो। आज बच्चे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर है, मैरी क्रिसमस टू एवरीवन। तो आज ट्वेंटी फिफ्थ को अगर आप बैठ जाते हो स्टैट कंप्लीट करना, तो मैं आपको तीन दिन का टाइम देता हूँ, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। आज का दिन अगर मैं छोड़ दूं, आपने खूब एंजॉय किया, संडे मैरी क्रिसमस सेलिब्रेट की, अट्ठाईस डाल दो, तो तीन दिन के अंदर स्टैट को कंप्लीट करो। ऐसे ही किस चैप्टर को और कितने दिन देने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आज की वीडियो बनाने का मेरा फायदा तभी होगा कि अगर आप स्टैट चैप्टर को कंप्लीट कर ले अच्छे से। सेवन चैप्टर का मार्क्स है statistics, हमने नहीं छोड़ना इसका कोई भी क्वेश्चन। फाइव लॉन्ग आंसर एक आएगा और दो एमसीक्यूज आएंगे। सेवन के सेवन मार्क्स हमने इस चैप्टर के अटेम्प्ट करने ही करने हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। तो देखना, अगर आप ये जो मैंने असाइनमेंट डाली Telegram channel पे और जो वीडियो लेक्चर में क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं, अगर आप ये करके जाओगे ना, जो आपका प्री बोर्ड होने वाला है ना, प्री बोर्ड, देखना उसी में से क्वेश्चन फंसा होगा, उसी टाइप का एकदम, और आप करके आओगे। तो I hope final तक मैं आपको बहुत अच्छे से मैथ्स प्रिपेयर करवा दूंगा। You don't worry अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं है, बस जो भी इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ उसको फॉलो करते जाओ। ओके डियर, तो I hope आज की वीडियो से आपको फायदा होगा। तो आज के लिए बच्चे इतना ही। Thank you, bye bye and take care.